कि आज के टाइम पे बहुत सारे लोगों का लोगों के मन में एक साबल चलता रहता है कि हम अपना वेट को कैसे कम कर सकते हैं तो आज मैं इस वीडियो में उस सारे चीज से कोई बारे में बात करूंगा जहां से अब लोगों को पता चलेगा कि आप अपना वेट को कैसे कम कर स वीडियो स्टाट करने से पहले एक बात बता दू क्या अब में से कोई गेट एक्जम देने के बारे में सुच रहे हो क्या आप भी गेट एक्जम के लिए पिपरेशन लेना चाह रहे हो क्या आप भी किसी आयाईटी कॉलेज से अपना इम्टेक कंप्लीट करना चाहते हो तो अब लोगों के लिए मैं लेकर आया हूँ एक गुड़ नियूस आज मैं बताऊंगा एक ऐसा संक्ष्था के बारे में जिसका नाम है एक टीसी यह पेशली गेट एक्जम के लिए त्यू इमेल आईडी दिया गया है आप उस इमेल आईडी की तुरू से भी उस संक्ष्था के साथ चोड़ सकते हो तो सबसे पहले कैसे हम लोग अपना वेट काम कर सकते हैं इससे पहले हम लोग एचान लेते हैं कि कौन-कौन सा रीजिन है जिन में से जिसके बज़े से हमारा सरीर में हमारा वेट बढ़ता है तो सबसे पहले जो सबसे बड़ा जो पॉइंट है हाई कैलोरी इंटेक कोई भी इनसान अपने काम करने में सारे दिन में जितना एनर्जी खर्चा करता है अगर ओन लोग जो खाना खाते हैं उसमें उन लोगों को जो एनर्जी मिलता है अगर ओ यो एनर्जी जितना उलोग खट्चा करता है उससे ज़्यादा होता है तो जो इसके सरीय में प्राइट की दर पर हो जाता है तो इसके बजह से उति बढ़ता है दूसरा जो सूकर अगर कोई बी इनसान सूकर ज्यादा कहते हैं ऐसा कोई फूट खाते हैं जिसमें सुगर ज्यादा परिमार में पेजन्ट होता है तो उसके सरीर में ब्लाट में सुगर का परसेंटेज बढ़ जाता है और किसी के सरीर में अगर सुगर का परसेंटेज बढ़ता है तो वह एक रीजिन होता है उसका बढ़ने का क्योंकि सुगर ब्लाट में अ ole ताइम सोता है को उसके ऊधार भी मोट कंटोल होता है अगर कोई कोई इंसान आपने सोने के टाइम मेंटेन करता है और 7-8 गंटा सोते हैं तो उसका ड़ी कम अधाभता है ते छौता जो पॉइंट है ओंजीट था के अगर कोई भी लोग कोई भी इन्सान इन्सट्रेस रहता तो उसके सरेंट में जो अड्रेनाल हर्मन होता और करिष्टिश्ट नाम के एक इँजाइम करता है जो रहता होता है एक होता है saturated fatty acid, दो होता है unsaturated fatty acid, जो saturated fatty acid होता है, वो हमारा सरीर में इतने जल्दी digest नहीं हो पाता है, और वो सरीर में fat की दर पर store होके रह जाता है, तो यह भी एक बहुत बड़ा कारण है हमारा सरीर का oid बढ़ने का, अब मैं बताने जा रहा हूँ, उस food के बारे में, जो food हमारा weight कम करने में मदद करता है, इस list में जिसका पहला नाम है, वो है fiber, fiber एक ऐसा food है, जो खाने के बाद हमारे सरीर के अंदर जाने के बाद, वो वाटर के साथ जोग जाता है, और एक जेल लाइक structure तैयर करता है, और वो हमारा digestive system को slow कर देता है, तो इसके लिए क्या होता है, कि हम लोगों को feel होता है, कि हमारे सरीर में अभी भी बहुत सारे खाना present है, तो हम लोग और खाना नहीं खाते, लेकिन हमारे सरीर को जो energy चाहिए होता है, वो हमारे सरीर के अंदर अगर पहले से ही fat मेजुद रहता है, मतलब belly fat, तो वहां से उसको digest करना start कर देता है, और वहां से energy लेना start करता है, तो इसके लिए हमारे सरीर का weight कम होता है, अब मैं चिस food के बारे मैं बताऊंगा, ओ है protein, protein एक ऐसा food है, जो हमारे सरीर के अंदर जाने के बाद PYY नामक एक hormone release कर बाता है, जिसका काम है, ओ फिल कर बाता है कि इंसानों की सरीर अभी भरा हुआ है, तो उसे अभी कोई खाना नहीं चाहिए, तो अगर उस इंसान को और भी जादा कैलोरी का जरूरत पड़ता है, तो तब उनके सरीर में पहले से मही मजूद हुआ जो बेली फैट रहता है, तो उसे डाइजिस्ट करना स्टार्ट कर देता है, और वहां से उसे energy मिल जाता है, और इसके तरू उसका weight भी कम हो जाता है, अब मैं जिस food के बारे में बताऊंगा, ओ है probiotic food, ऐसे बहुत सारे probiotic bacteria है, जो हमारे सरीर का weight कम करने में मदद करता है, जैसे कि Lactobacillus, Lactobacillus एक ऐसा pieces है, जो हमारे सरीर के अंदर जो belly fat रहता है, उसे कम करने में मदद करता है, और इसके तरू हमारा weight भी कम होता है, अब अब मैं जिस food के बारे में बताऊंगा, ओ है apple cider, apple cider एक ऐसा food है, जो हमारे सरीर के अंदर ब्लाड में अगर सुगर ज्यादा परिमान में पेजन रहता है, तो उसको कम करने में मदद करता है, और अगर हम सरीर के अंदर ब्लाड में सुगर कम हो जाता है, तो वो डायरेकली ह तो उसे कम कर देता है या जमना कम हो जाता है तो हम लोगों का वैड भी कम होता है अब मैं जिस पूर्ट के बारे में बताऊंगा वह गूट फैड जैसे कि हम आपको बताया है पहले ही कि जो सेचुरेटिट फैटी एसेट होता है वह हमारे सरीर के लिए खराब होता है और वह हमारा वैड बढ़ाता है लेकिन ऐसे भी जो अंसेचुरेटिट फैट होता है वह हमारे सरीर के लिए अच्छा होता है कि वहां से हम लोगों को बहुत सारे एनर्जी मिल जाता है और वह हमारे वैड कम करने में भी मदद करता है अब मैं जिस फूर्ट के बारे में और वहां से आपको एनर्जी मिल जाता है तो कोई भी खाना आपके सरीर के अंदर इजीली स्टोर नहीं होता है क्योंकि और डारेकली डाइजिस्ट हो जाता है तो इसके थूँ भी आपका वैड अब मैं जिसके बार में बताऊंगा ओए एक्सरसाइज अगर आप भी अपन करने के लिए आपके सरीर में जो बेली फैट पहले से स्टोर होके रहता है वो डाइजिस्ट होना स्टार्ड हो जाता है और इसके थूँ आपका वैड भी कम होता है अब मैं बताऊंगा कि ओ कौन सा फूड है जो आपको खाना नहीं चाहिए क्योंकि ओ फूड आपके वैड कर भी करते में बहुत ज्यादा मदद करता है तो इस लिए में जो पहला फूड है ऐलकौहal एक ऐसा ड्रींग है जहां से आपको बहुत जारे एनर्जी मिल जाता है तो अगर कोई इनसन एक दीन में बहुत सारे एलकौहal फीते हो हैं तो उसके बहुत सारे एजिली बहूत energy मिल जाता है और उसके बाद अगर ओप फाना खाते है तो ओखाना उसके सरीर में store हो के रहे जाता है क्योंकि उसे जतना energy चाहिए होता है ओ energy उसको alcohol से मिल जाता है क्योंकि एक alcohol जो फैट के बाद सबसे जादा कैलोरी हमें वहां से तो बीड़ी मिलता है अपमें इस पूट के बारे में बताऊंगा वह है सॉब ड्रिंक्स या फूइड जूस फूइड जूस और सॉब डिंक्स या सुइड डिंक्स एक ऐसा बेवरेज है जिसके अंदर सुगर बहुत सारे अमाउन में प्रेजेंट रहता है सुटेनिंग एज इस परिंटेज जादा होता है तो वह आपके सरीर में बेली फैट जमाक होने को मदद करता है अब फूट के बारे में बताओंगा जो है टांस पैट तांस फैट या सैचुरेटेट फैट जैसे की घी बाटर एक ऐसा खाना है जिसके अंदर सैचुरेटेटेट फैट बहुत स्टोर होके रह जाता है तो आपको अपना वेट कम करना है तो साचुरेटिट फैट या टांस फैट जिसमें प्रेजेंट है वो खाना खाना कम कर दीजे या छोड़ दीजे